तो फ्रेंड्स, एग्जाम में आपको डाटा दिया रहेगा मास का, ठीक है, वो डाटा का यूज करेंगे और हम निकालेंगे कि इस रिएक्शन में कितनी एनर्जी रिलीज हुई है। इस फिशन रिएक्शन में हमने यूरेनियम 235 का न्यूक्लियस लिया, उसमें एक न्यूट्रॉन से बमबारी की, वो न्यूट्रॉन इसमें मिला, ये टूटा और ये प्रोडक्ट बने जो कि डाटर न्यूक्ली हैं, ये बने और तीन फास्ट न्यूट्रॉन भी निकले और एनर्जी रिलीज हुई। तो इसमें ये क्यों हम एग्जैक्टली निकालेंगे, इसके निकालने के दो तरीके हैं। पहला कि अगर आपको इनकी और मतलब बेरियम इस, इस न्यूक्लाइड की और ये क्रिप्टॉन न्यूक्लाइड की अगर आपको बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन पता हो तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं। Q इक्वल टू, हम जानते हैं कि बाइंडिंग एनर्जी प्रोडक्ट की ज़्यादा होती है तभी तो एनर्जी निकलेगी, बाइंडिंग एनर्जी बढ़ेगी तभी एनर्जी निकलेगी, क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी बढ़ने का मतलब है कि प्रोडक्ट और स्टेबल हुआ है, और स्टेबल तभी होगा जब वो कुछ एक्सोथर्मिक रिएक्शन करेगा, यानी एनर्जी निकालेगा। तो आप ऐसे भी निकाल सकते थे, energy release equal to binding energy of barium 141 और बाइंडिंग एनर्जी ऑफ पर न्यूक्लियन कह लो, पर न्यूक्लियन ऑफ बेरियम। अगर आपको बेरियम न्यूक्लाइड की एक न्यूक्लियन की एनर्जी पता है, बाइंडिंग एनर्जी, तो इसमें टोटल कितने न्यूक्लियन है 141, तो 141 से आप मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस दूसरा प्रोडक्ट क्या बना था क्रिप्टॉन, तो binding energy per nucleon of krypton 92, इसकी एक न्यूक्लियन की एनर्जी आपको मिल गई है अगर आपको पता है डाटा में, तो और इसमें टोटल 92 न्यूक्लियन है तो 92 से मल्टीप्लाई कर देंगे, और माइनस अगर आपको बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन आपको यूरेनियम की पता है, जो जनरली सबको याद रहता है, ये आप याद कर सकते हो, न्यू यूरेनियम 235 की बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन नियरली इतनी होती है, एग्जैक्टली 7.56 मिलियन मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अराउंड होती है। तो 7.6 या 7.56 जो भी आपको याद हो तो आप उसका यूज कर सकते हैं। तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन ऑफ यूरेनियम 235, तो ये तो हो गई बाइंडिंग एनर्जी एक न्यूक्लियन की, और बाइंडिंग और न्यू-, ए, यूरेनियम 235 में 235 न्यूक्लियन है टोटल, तो 235। तो इससे आपकी निकल आएगी कि कितनी एनर्जी रिलीज हुई। एक तो ये तरीका है, बाइंडिंग एनर्जी अगर हमको पता हो पर न्यूक्लियंस की of the product of the parent nuclide सबके। दूसरा तरीका है कि अपना फंडामेंटल आइंस्टीन वाला तरीका कि energy release equal to mass loss in reaction और इनटू सी स्क्वायर। और अगर मास लॉस अगर हमको पता है एटॉमिक मास यूनिट में, तो इनटू डायरेक्ट हम उसमें 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हैं मास डिफेक्ट और मास लॉस। तो जरा हम, ये तो हो गया, हम जरा उस मेथड से निकालते हैं। तो जब ये टूटेगा तो रिजल्ट में जो मास मिलेगा वो लेस होगा, लेस होगा, इसका मतलब कुछ मास लॉस होगा और वही मास लॉस होकर एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो पहले हम निकालते हैं मास डिफेक्ट या मास लॉस इस फिशन में कितना हुआ। तो मास लॉस यानी इस साइड का मास माइनस इस साइड का मास, तो mass loss equal to mass of uranium 235 nuclide plus mass of एक neutron minus mass of barium 141 nuclide का, मास ऑफ क्रिप्टॉन 92 न्यूक्लाइड का प्लस मास ऑफ 3 न्यूट्रॉन का। समझ गए? 3 है ना, तो 3 टाइम्स लिख दो पहले, ये 3 अच्छा नहीं लग रहा देखने में, 3 times of mass of neutron का। तो ये है हमारा टोटल मास लॉस। जरा देखते हैं, इनके डाटा लिखते हैं। मास लॉस ऑफ ए मास लॉ, जो mass of, mass of this uranium 235, ये प्रो-, मतलब इसके मास में जब प्रोडक्ट के मास जब घटेंगे तो हमको मिलेगा मास लॉस यानी मास डिफेक्ट। तो जरा मास लिखते हैं, यूरेनियम 235 न्यूक्लियस का mass equal to 235.04390 U, U means A M U, A M U को शॉर्टली यू भी लिखते हैं, प्लस न्यूट्रॉन का मास One point zero zero eight six six U. ये तो हुआ ये मास माइनस बेरियम 141 का मास 140 zero point nine one four four zero U plus krypton का मास, न्यूक्लाइड का मास क्रिप्टॉन का 93.90630 यू और three times of mass of neutron means इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर दो, हमको पता था, तो U three times of mass of neutron. U means A M U, A M U को एटॉमिक मास यूनिट को शॉर्ट में यू भी लिखा जाता है, थोड़ा इजी होता है लिखने में। इतना बड़ा बड़ा बार बार ए एम यू लिखोगे तो पूरे इक्वेशन में केवल ए एम यू लिखा हुआ नजर आएगा। तो ज़रा देखते हैं कि कितना मास टोटली लॉस हुआ, तो सम करके घटाते हैं और ये आ जाएगा। जरा जोड़ के देखो इस तरफ कितना आया, इसको इसको six zero six six nine fifteen eight three eleven एक twelve four zero zero five zero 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 two thirty six U minus. अब जरा इसको इसको सॉल्व करके देख, सम करके देखो सभी को, तो zero zero eight means eight, four four three seven और सेवन नाइन सिक्सटीन, फिर आ जाएगा ये four five five six eleven eleven five sixteen one one two zero two और टू फोर, फिर nine nine eighteen eighteen zero eighteen और ये जीरो थ्री और ये थ्री सिक्स सेवन और ये four nine three four nine three और वन टू ये कैसे हो सकता है? कोई गलत किया क्या हमने? यस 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 यस, यहाँ डाटा गलत लिख दिया। क्रिप्टॉन का होता है 91, हमने 90 शायद 3 लिख दिया वहाँ पर। 91 पॉइंट, 91 पॉइंट, हाँ 91, अरे तभी तो हम कह रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो ज़रा इसको ज़रा करेक्ट करो, अपने हमने डाटा ही इससे गलत लिख दिया यहाँ पर, कोई बात नहीं, इसको ज़रा वापस सम करते हैं। मास डिक्रीज होना चाहिए, मास में डिफेक्ट आना चाहिए, मास लॉस होना चाहिए, ठीक है। तो ज़रा अब सही आया, तो, तो zero zero eight eight four three seven और सेवन नाइन सिक्सटीन वन, फिर इधर आया फोर एक five, five six eleven, five six one और one one two zero two और two two four, okay nine nine eighteen zero eighteen, okay one four one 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 two two three five, okay four nine thirteen, okay and one two, correct. अब सही आया। प्रो पेरेंट जब वो फिशन होता है ना तो मास में लॉस आना चाहिए, प्रोडक्ट का मास पेरेंट के मास से लेस होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसको घटाओ, कितना बचेगा, सिक्स माइनस एट यानी टू, अ, एट और फोर फोर्टीन सिक्स एट और वन इलेवन सिक्स फाइव और फोर फोर जीरो और टेन एट टू और ये आया इतना five five zero three zero और ये थ्री जीरो, यानी इतने एम यू, यानी zero point two zero five eight eight A M U. इतना मास, इतना मास लॉस हुआ।
यू एल लिखो या ए एम यू लिखो, बात वही है। तो इतना मास हमारे पास लॉस हुआ जब हमने यूरेनियम को तोड़ा और ये न्यूक्लियर फिशन रिएक्शन कराई, न्यूट्रॉन से तोड़ा और फिशन हुआ और ये प्रोडक्ट बना, थ्री न्यूट्रॉन निकले, तो total energy loss, total mass loss इतना आया। तो एनर्जी कैसे निकालोगे, उसका एक तरीका है, या तो अगर आपको सीधा पता है कि एक ए एम यू में 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी निकलती है, अगर हम उसको टोटली उस मास को कन्वर्ट कर दें एनर्जी में आइंस्टीन के इक्वेशन से, तो आप इसमें डायरेक्टली इसमें मल्टीप्लाई कर सकते हैं two zero five eight eight into nine thirty one million electron volt, तो कितना आ जाएगा। अब फिर बहुत लंबा चौड़ा हो गया है, लेकिन आप समझ रहे हो कि nine into two around one eighty से ऊपर ही आएगा। तो अगर आप उसको करना चाहो तो करो भाई, मैं भी करता हूँ थोड़ा। Two zero five eight eight three eight, हम्म, यानी आया आपका मतलब इतने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी 191.67428 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतनी आपको एनर्जी मिली। तो देख रहे हैं ना कि ये एनर्जी जो है वो वही 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जैसा कि हमने इसके पहले एक रफ कैलकुलेशन किया था, उसी के रेंज में आ रहा है, एग्जैक्ट उसके रेंज में आ रहा है। मतलब अगर एक न्यूक्लियस को अगर हम तोड़ते हैं यूरेनियम के, तो जो एनर्जी रिलीज है वो 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास आनी चाहिए। तो ये देखो उसके आसपास आ रही है, तो इसका मतलब कि हमने हमारा जो रफ कैलकुलेशन था थोड़ा हमको मदद करता है जानने में कि हम सही जा रहे हैं कि गलत। तो ये हमको मिला एक यूरेनियम 235 को अगर हम बेरियम और क्रिप्टॉन में तोड़ें तो इतना मिलेगा हमको। और दूसरा तरीका ये था कि ए एम यू, आप जानते हैं कि एक ए एम यू में 1.66 point six six into ten power minus twenty seven kilogram mass होता है। तो इसको आप मास में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद उसमें सी स्क्वायर यानी लाइट की स्पीड जो होती है मीटर पर सेकंड नहीं होती ना, इसके स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आपका एनर्जी जूल में निकल आएगा। उस जूल में आप एक मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितने जूल होते हैं, 1.6 point six into ten power minus thirteen joule, उससे अगर डिवाइड कर दें तो आपका आंसर मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा। अगर आपको वैसे करना है, लेकिन वो करना ठीक नहीं है, वो हम पहले करके इसीलिए एक बार हम निकाल चुके हैं कि एक ए एम यू मास में अगर एक ए एम यू मास को अगर हम टोटली एनर्जी में बदल दें तो उससे लगभग 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी हमको मिलती है। तो मास निकाल के उसको direct A M A M U में उसको डायरेक्टली मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये हुआ आपका एक एग्जैक्ट कैलकुलेशन कैसे किया जाता है मास डिफेक्ट या मास लॉस मास निकाल के, लॉस्ट मास निकाल के, तो उससे हम कैलकुलेट करते हैं। अब हम आपके लिए एक एग्जाम, एक होमवर्क दे रहे हैं, वो आप कीजिए, ठीक है। बिल्कुल सेम होमवर्क, थोड़ा आपको प्रैक्टिस दे देगा, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी और थोड़ी अंडरस्टैंडिंग और बढ़ जाएगी। चलो इधर बेकार मिटा रहा हूँ, इधर दिखाता हूँ आपको लिखकर। न, एक यूरेनियम 235 का न्यूक्लियस है, उसको हम नाइट्रोजन से तोड़ते हैं और हमारा बनता है 54 जीनॉन 140 प्लस स्ट्रॉन्शियम 50, 38 94 और प्लस दो न्यूट्रॉन निकलते हैं, ठीक है। और ये फास्ट न्यूट्रॉन दो निकलते हैं और एनर्जी रिलीज होती है। आपको ये एनर्जी कैलकुलेट करनी है। हम इसके मास लिख देते हैं। यूरेनियम 235 का मास वही है जो अभी हमने पहले यूज किया था, 235.04390 यू, ठीक है। दिख दिख रहा है ना? नहीं दिख रहा है? थोड़ा बड़ा बड़ा लिख देता हूँ यहाँ पर। इसका मास यूरेनियम 235 का मास 235.04390 AMU यानी यू. न्यूट्रॉन का मास, ये देखो ये पॉइंट इसके बीच से लाइन लिया है, ठीक है। न्यूट्रॉन का मास 1.00866 यू. जीनॉन का मास, ये जो न्यूक्लाइड जो बना जीनॉन का, इसका मास 139.92164 यू. स्ट्रॉन्शियम का मास, इसके एक न्यूक्लियस का मास, न्यूक्लाइड का मास 9.939153 यू. और न्यूट्रॉन का मास फिर से आपको पता है, तो आप इसकी क्यू यानी टोटल कितनी एनर्जी रिलीज हुई इस फिशन में वो आप निकालेंगे और देखेंगे कि वो भी 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की रेंज में आनी चाहिए, रेंज में आनी चाहिए, उसके आसपास आनी चाहिए। निकालिए आप, ठीक है। इसका मास हमेशा प्रोडक्ट के मास से ज़्यादा होगा, तो मास डिफेक्ट इक्वल टू इस तरफ का पेरेंट का मास माइनस डॉटर यानी प्रोडक्ट का मास, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, कुछ और चर्चा करेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।